हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि नोबल मीडिया वर्क से मंगाया हुआ मोज रोज या पर्सलेन की कटिंग कैसी होती है और किस कंडिशन में यह आपको मिलता है तो फ्रेंड्स यह पैकेट अभी मैं लेकिया था पोस्ट अभी से तो एकदम पिलपिल इसा है गिला साथ और इसकी अंदर से कुछ इस तरह से इसू पेपर में लपेट कर कटिंग को रखी हुई है और कटिंग की कंडिशन आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की है एकदम बढ़िया कंडिशन तो नहीं बोख सकते लेकिन हाँ ठीक ठाक क्रडिशन में आ गई है औ और सभी कटिंग को मैं को निकाल तरह दिखा देता हूं है क्याआच ऊफ्यसा और यहांपर फ्रेंडस आपको सब्सेति कटिंग मिल जाएंगी पर वही कलर कर कदिकत रहता है पताहि कौन कुना कलर भीजते हैं समर्ज में ने आत है और यह है टाइगर श्ट्रिप का कटिंग यह कटिंग इन सभी कटिंग से हल्दी है था और इस सभी कटिंग को लगाने से पहले मैं अच्छे से साफ करेंगा क्योंकि इसमें पत्यां सढने भी लगी है और जाले पत्यां सढ गई है तो इसे अच्छे से साफ करके मैं लगाऊ कर लूँ गा जैसे आप यहां पे देख सकते हैं जो भी बर्ड या फूल है उन्हें मैं काट क्या लग कर लूँ गा और जू काटिंग के लंबाई ज्यादा है से मैं कोटे-छोटे हिस्से में का मूंखा जैसे वाला है तो इसे मैं कर लेता हूं मैं तीरा से मैंने सभी cuttings को 2-3 तुक्ण में काट टेया है पर्सलेन वाली कटिंग को भी मैं इसी तरह से छोटे छोटे टुकने में कंट लूंगा कि जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने सबी कटिंग को काट डिया है छोटे-đचोटे टुकड़ों में दो इस तीन इंच के टुकड़ों में अभी से और देखे कितनी सारी गंदगी इसमें से निकली है और बहुत सारे पत्ते सड भी गये थे अभी कुछ बाकी है इसको मैं बाद में अभी काट के साब करूँगा तो जो मैंने कटिंग कर लिए उन्हें लगाने के लिए मैं मिट्टी उसमें रहेगा 30% मिट्टी 30% कुबरखाद और बाकी रेद तीनों को मिलाकर अच्छे से मिक्स करके मैं गमले में भर लेता हूं और पर उस से मैं गिला कर लूंगा गिला करने के बाद जो कटिंग्स है उन्हें में लगाऊंगा तो इस तरह से गमली में मिट्टी को डाल कर मैं गिला कर ली रहा हूँ मिट्टी सेट हो गई है तो मैं आपको लगा के दिखाता हूं तो मिट्टी में थोड़ा सा लगड़ी के साहता से छेत करना है और उसमें डाल कर इसे अच्छे से लगा दिना है गिली मिट्टी में लगाने से अच्छे से लगता है तो बाद में मिट्टी में लगाने के बाद भी हो जाएंगे तो काफी पधे बच जाएंगे इसलिए मैं छोटे-छोटे टुकड़े करके इसे लगा रहा हूं तो इस तरह से सभी पधों को मैं लगा लेता हूं और लगाने के बाद तीन-चार दिन में ही आपको दिखने लगा कि पौधे में ग्रोध सुरू हो गए है जो नहीं नहीं अडालियां इसमें से निकलने लगी हैं और इस तरह से आप बड़ी आसानी से लगा सकते हैं कापी अच्छी तरीके से कुछ दिनों बाद जब ये पौधे थोड़े बड़े हो जाएंगे तब मैं इनकी और कटिंग काटकर दूसरे गमलों में या मिट्टी में लगाकर इनसे और पौधे तयार कर लूँगा तो इस तरह से आप नोबल मीडिया वर्क से पौधे मंगा कर इसे अच्छे से ग्रो कर सकते हैं तो बस आज को वीडियो यही था फिल्म लेंगे किसे दूसरे वीडियो में तब तक के लिए बाए बाए